और काशी तो सर्वविद्या की राजदानी है आज काशी का वो स्वामर्थ वो स्वरूप फिर से संवर रहा है ये पूरे भारत के लिए गौरव की बात है और अभी मुझे काशी सांसत संस्कृत प्रतियोगीता काशी सांसत ज्ञान प्रतियोगीता और काशी सांसत फोटोग्राफी प्रतियोगीता के विजयताओं को पुरस्कार देने का आउसर मिला मैं सभी विजयताओं को उनके परिश्रम, उनकी प्रतिभा के लिए बदाई देता हूँ, उनके परिवार जनों को भी बदाई देता हूँ, उनके गुरु जनों के भी बदाई देता हूँ जो युवा सभलता से कुछ कदम दूर रह गए कुछ तो होंगे तो चार प्याक अटके होंगे मैं उनका भी अमिनेंदन करता हूँ आप काशी की ज्ञान परंपरा का हिस्सा बने उसकी प्रतियों गीता में भी शामिल हुए यह अपने आप में बहुत बड़ा गवरव है आप में से कोई भी साथी हारा नहीं है नहीं पीछे रहा है आप इस भागीदारी के जरिये काफी कुछ नया सिक कर कई कदम और आगे आये हैं इसलिए इन प्रतियोंगीता में हिस्सा लेने वाला हर कोई बढ़ाई के पात्र है मैं इस आयोजन के लिए श्री काशी विच्वराथ मंदिर न्यास काशी विद्वत परिशत और सभी विद्वानों का भी आदर पुर्वक धन्यवाद करता हूं आपने काशी के सांसत के रूप में मेरे विजन को साकार करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई हैं अभुत पुर्वत सयोग किया पिछले दस वर्सों में काशी में जो विकास के कार्य हुए हैं और काशी के बारे में संपूर्ण जानकारी पर आज यहां दो भूग भी लौंच की गई हैं पिछले दस वर्स में काशी ने विकास की जो यात्रा तै की है उसके हर पड़ाव और यहां की सांस्कूर्टी का वर्णन इन कौफी टेबल बुक में भी किया रहा है इसके अगावा जितनी भी सांसद प्रतियोगीता काशी में आयुजित हुई है उन पर भी छोटी-छोटी किताबों को लौंच किया गया है मैं सभी कासी वास्यों को इसके लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ लेकिन साथियों आप भी तो जानते हैं हम सब तो निमित मात्र है काशी में करने वाले तो केवल महदेव और उनके गण है जहां महदेव का कुर्पा हो जाला उधरती अपने ऐसे ही सम्रुद्ध हो जाले इस समय महदेव को अती आनंद में है खुब प्रसन्न है महदेव इसलिए महदेव के आशिस के साथ दस वर्षों में काशी में चारों और चहुं और विकास का दमरुब जा है आज एक बार फिर काशी के हमरे परिवार के लोगन के लिए करोडों रुपिया के योजिना का लोकरपन होता है शिवरात्री और रंग भरी एकादस से पहले काशी में आज विकास का उत्सव मने जब है अभी मंच पर आने से पहले मैं काशी सांसत फोटोग्राफी प्रतियोगीता की गैलरी देख रहा था दस वर्सों में विकास की गंगाने काशी को सींचा है काशी कितनी तेजी से बद्वी यह आप सभी ने साक्षाद देखा है मैं सही बोलता हूँ ना आप बताएं तो पता चले भई सच मुझ मैं जो कह रहा हूं सही है बदला है संतोस है लेकिन जो छोटे छोटे बच्चे हैं उन्हों तो पहले वाली काशी देखी ही नहीं होगी उन्हों को तो आवन बाद बढ़िया काशी दिख रही होगी यही मेरी काशी का सामर्थ है और यही काशी के लोगों का संबान है यही महादेव की कृपा की ताकत है बाबा जोन चा जहलन ओके के रोग पावेला यही लिए बनारत में जब भी कुछ सब होला लोग हाथ उटा के बोलवरन नमपार्वति पते हर हर महादे साथियों काशी केवल हमारी आश्ठा का तीर्थी नहीं है यह भारत की सास्वत चेतना का जागरत केंद्र है एक समय था जब भारत की सम्रुद्धी गाथा पूरे विश्व में सुनाई जाती थी इसके पीछे भारत की केवल आर्थिक ताकत ही नहीं थी इसके पीछे हमारी सांस्कृतिक सम्रुद्धी भी थी सामाजिक वराध्यात्मिक सम्रुद्धी भी थी काशी जैसे हमारे तिर्फ और विश्वनाद्धाम जैसे हमारे मंदिर ही राष्ट की प्रगती की यग्यशाला हुआ करती थी यहां साधनां भी होती थी सास्त्रात्य भी होते थी यहां सम्वाद्य होता था शोध भी होता था जहां संकृति के स्ट्रोध भी थे साहित्य संगीत की सरिताएं भी थी इसलिए आप देखिए भारत ने जितने भी नए विचार दिये नए विज्ञान दिये उनका संबन्द किसी ना किसी सांस्कृति केंद्र से है काशी का उदान हमारे सामने हैं काशी शीव की भी नगरी है ये बुद्ध के उपदेशों की भी भूमी है काशी जैन तिर्धंकरों की जन्मस्थली भी है और आदि संकराचारे को भी यहां से बोध मिला है पूरे देश से और दुनिया के कोने कोने से भी ज्यान शोद और शांती की तलास में लोग काशी आते हैं हर प्रांध हर भाशा हर बोली हर रिवाज इसके लोग काशी आकर बसे हैं जहां नए विचार पनप्ते हैं वही से प्रगति की संभावनाय पनप्ती है इसलिए भाईयों भेनों विश्वनाद धाम के लोग कारपन के अउसर पर मैंने कहा था याद कीजिए उस समय मैंने क्या कहा था उस समय मैंने कहा था विश्वनाद धाम भारत को एक निरना एक दिशा देगा भारत को उज्वल भविश्की और लेकर जाएगा आज यह दिख रहा है का नहीं दिख रहा है हो रहा है यह नहीं हो रहा है अपने भव्य रूप में विश्वना धाम भारत को निरनायक भविश्की और ले जाने के लिए फिर से राष्ट्रिय भूमी का मैं लौट रहा है विश्वनाद धाम परिशर में आदेश भर के विद्वानों की विद्वत संगोष्टिया हो रही है विश्वनाद मंदिर न्याज सास्तार्थ की परंपरा को भी पुनर जिवित कर रहा है कास्त्री में सास्त्रिय स्वरों के साथ साथ सास्त्रार्थ के समवाद भी गुन्ज रहे है इससे देश भर के विद्वानों में विचारों का आदान प्रदान बढ़ेगा इससे प्राचिन ज्यान का सरवक्षन होगा नए विचारों का स्रजन भी होगा काची सांसर्थ संस्त्रत प्रतियोगिता और काची सांसर्थ ज्यान प्रतियोगिता भी इसी प्रयास का एक हिस्सा है संस्क्रित पढ़ने वाले हजारों युवाओं को किताबे, कपड़े और जरूरी संसादनों के साथ साथ स्कॉलर्शिप भी उपलब्द कराई जा रही है शिक्षकों को भी सहायता दी जा रही है यही नहीं काशी तमिल संगमम और गंगा पुश्करलू महसव जैसे एक भारत वेश्ट भारत के व्यानों का भी विश्वनात दाम हिस्सा बना है आदिवाची सांस्कुलर्शिक अयोजन के जरिये आस्था के इस केंद्र से सामाजिक समावेश के संकल्प को ताकत मिल रही है काशी के विद्वानों द्वारा विद्वत परिशद द्वारा प्राचिन ज्यान पर आदुनिक विज्यान के द्रस्टी से नए शोद भी किये जा रहे है मुझे बताया गया है कि जल्द ही मंदिर न्याद सहर के कई स्थानों पर निशुल्क बोजन की व्यवस्ता भी शुरू करने जा रहा है मंदिर ये सुनिशित करेगा कि मा अन्पुर्णा की नगरी में कोई भूखा नहीं रहेगा यानि आस्था का केंद्र किस तरह सामाजिक और राष्ट्रिय संकल्पों के लिए उर्जा का केंद्र बन सकता है नई काशी नए भारत के लिए इसकी प्रेड़ा बनकर उबरी है मैं आशा करता हूँ कि हां से निकले युवा पूरे विश्व में भारतिय ज्ञान परंपरा और संस्कृति के द्वजवाहक बनेंगे बाबा विश्वनाती इधर्ती विश्व कल्यान के संकल्प का साक्षी भूमी बनी साथियों हमारे ज्ञान विज्ञान और आध्यात्व के उत्थान में जिन भाषाओं का सबसे बड़ा योगदान रखा है संस्कृत उनमें सबसे प्रमूख है भारत एक विचार है संस्कृत उसकी प्रमुख अभिव्यत्ति है भारत एक यात्ता है संस्कृत उसके इत्यास का प्रमुख अध्याय है भारत विविजिता में एक्ता की भूमिद्य है संस्कृत उसका उद्गम है इसलिए हमार यहां कहां भी गया है भारत अस्य प्रतिष्थे भारत अस्य प्रतिष्थे दूबे संस्कृतम संस्कृतिस्थ ता अर्थात भारत की प्रतिष्था में संस्कृत की बड़ी भूमिका है एक समय था जब हमारे देश में संस्कृत ही बैज्ञानिक शोद की भाषा होती थी और सास्त्रिय बोध की भी भाषा संस्कृत होती थी एस्ट्रोनोमी में सुर्य सिद्धात जैसे ग्रंथ हो गणित में आर्य भट्टिय और लिलावती हो मेडिकल साइट में चरक और सुसुरुत सहीता हो या बुरुहत सहीता जैसे ग्रंथ हो ये सब संस्कृत में ही लिखे गए थे इसके साथ ही साहित्य संगीत और कलाओं की कितनी विधाएं भी संस्कृत भासा से ही पैदा हुई है इनी विधाओं से भारत को पहचान बिली है जिन वेदों का पाठ काशी में होता है वही वेद पाठ उसी संस्कृत में हमें कांची में सुनाई देने पड़ता है ये एक भारत स्रेश भारत के वो सास्वत स्वर है जिनोंने हजारे वर्सों से भारत को राश के रुप में एक बनाए रखा है आज काशी को विरास्त और विकास के एक मोडेल की रुप में देखा जा रहा है परमपराओं और अध्यात्म के इर्दगीर किस तरह आधुनिक्ता का विस्तार होता है अधुनिया यह देख रही है राम लला के अपने नए भव्य मंदिर के विराजने के बात अब अयोध्या भी इसी तरह निखर रही है देश में भगवान बुद्ध से जुड़े स्थानों पर भी आधुनिक इंफ्रासेक्टर और सुविधाव का निर्मार किया जा रहा है यूपी को कुशी नगर में इंटरनेस्लर एरपोर्ड का लाब मिला है ऐसे कितने ही काम आज देश में हो रहे हैं अगले पांच वर्षों में देश इसी आत्मविश्वात से विकास को नई रप्तार देगा देश सभलताओं के नए प्रतिमान गड़ेगा और ये मोदी की गारंटी है और आप भी जांते हैं कि मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी अब मैं सांसत तो हूँ लेकिन हर बार कुछने कुछ काम लेके आता हूँ मेरे लिए भी और आपके लिए भी करोगे ना देखे जीतनी चीजे मैंने बताई जी हर चीज को इतने शांदार तरीजे से यहां लोगों ने उसको उठा लिया सब उससे जूड़ गए और एक नई चेतना नई पीड़ी में आ देए यह स्परधाएं सामाने नहीं है जी जो मेरा सबका प्रयास वाला लक्ष है न यह सबका प्रयास वाला एक सफल प्रयोग है आने वाले दिनों में मैं चाहूंगा हर चूरिस प्रेस पर क्या होता है लोग पोश्कार चापते हैं आगे वहां की एक विश्यत तस्वीर होती है और पीछे दो लाइन लिखने की जगा होती है मैं चाहता हूँ कि जो फोटो कॉंपोटिशन हुआ है उसमें जो टॉप बढ़िया चित्र उसका वोटिंग हो जाए काशी में लोग वोट करें और वोटिंग में सबसे अच्छे जो दस चित्र हो उसको पोश्कार चाप करके तूरिस्टों को बेचे दे का कार्गम बनाना और हर वर्द फोटो कॉंपोटिशन होगी हर वर्द नए दस फोटो आएंगे लेकिन वोटिंग से होना चाहिए काशी वालों ने वोट करना चाहिए कि इस फोटो को अगे लाओ सारे फोटो जितने निकले हैं उस पर एक बार ओनलाइन कॉंपोटिशन हो जाए कर सकते हैं जालिए दूसरा काम जैसे फोटोग्राफी हुई कुछ लोगों ने तो मोबैल से ही निकाल दिया होगा कॉंपोटिशन में भाग ले लिया होगा अब एक हम कार्कम करें कि जगा जगा पर लोग अपनी मर्जी से बैठें और एक कागची साइट ताय हो उस पर कि स्केच से ड्राइंग करें सकेच बनाएं और उसमें जो बेस कैचिंग हो उनके इनाम भी दिये जाए और बाद में जो पोश्कार निका लेंगे उनके भी बेच दस्ट पोश्कार निकालें करेंगे क्यों आवाज दब गई तीसरा काम देखिए काशी अब करूरों के दादाद में लोग आते हैं गाईड की बहुत जरुरत होती हैं लोग चाहते हैं कि भई हमें कोई समझाएं बताएं बड़ी महनत करके जो यात्री आता है उस पर काशी च्छा जाएं उसके दिन दिमाग से काशी न निकले इसका इलिए एक अच्छे गाईड की जरुरत पड़ती है और इसलिए मैंने कहा है कि उत्तम से उत्तम गाईड की कॉंपटिशन हो सब लोग आए गाईड बनकर के अपना परफॉर्म करें और उसमें से बेस गाईड होंगे उनको इनाम दिया जाए उनको सटिपिएड दिया जाए भविस्त में वो गाईड के रूप में रोजी रोटी भी कमा सकता है एक नाया ख्येत्र विक्सित होगा तो करेंगे आप तो मना ही नहीं कर रहे हो यार तो परिक्षा वरिशा देनीए कि देनीए हैं फिर आपके टीचर लोग करेंगे एंपी असा है कि हमारे बच्चों कि पढ़ाई के बजाए और ही काब करवाता है देखिए हमारे भीतर जितनी स्किल डवलप हो सकती है यह होनी चाहिए पतिभा को विक्तिसित होने के लिए हर आउसर देना चाहिए जी परमात्मा ने हर एक को हर प्रकार की शक्ति दिया है कुछ लोग उसे समारते हैं कुछ लोग उसे ठंडे बक्षे में ढाल करके पड़ कांची तो समर्ने वाला है ब्रीज भी बनेंगे रोड भी बनेंगे भवन भी बनेंगे लेकिन मुझे तो यहां के जन जन को समारना है हर मन को समारना है और एक सेवत बन करके समारना है एक साफी बन कर समारना है उंगली पकड़ करके चलते चलते पहुंचना है लक्ष को पाना है और इसलिए आप सभी विज देता हूं को बहुत बहुत शुब कामना है देता हूं वैसे मैं कारकम में लेट चल रहा हूं लेकिन यह कारकम ऐसा है कि मैरा मन कर जाता है जड़ा ज्यादा समय आप लोगों के बीज़ देता हूं मैंने देखा है बहुत लोगों की इच्छा रहती है मेरे साथ फोटो निकाल लेकि लेकिन मेरी इच्छा है आपके साथ फोटो निकाल लेकि तो आप मेरी मदद करेंगे देखिए मदद तब होगी मैं जो कहूंगा उसका पालन करेंगे तो मैं जब तक यहां से जाता नहीं हूँ किसी को खड़े नहीं होना है ठीक है मैं यहां से पीछा आऊंगा और हर एक ब्लॉक में जाके खड़ा रहूंगा और कैमेरा वाले सारे मंच पर आ जाएंगे वो यहां से फोटो निकालेंगे ठीक है लेकिन यह फोटो तो मैं अपने समद ले जाऊंगा आपका क्या होगा क्या होगा आपका इसका उपाय है आपको बताएंगे आप नमो एप पर जाएंगे अपने मोबाइल पर नमो एप डाउनलोड कीजिए उसमें एक फोटो का विभाद है अपनी सेलफी लेकर के उसमें डाल दीजिए खुद की और एक बटन दबाएंगे तो मेरे साथ कहीं पर भी जितनी भी फोटो आपकी निकली है सब आपके पास AI कैस द्वारा आ जाएगी तो हमतर पुदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितेनाज जी कासी विद्वत परिशत के अध्यक्ष प्रफिसर वसिष्ट्रिपाफिजी कासी विश्वनात न्यास परिशत्य द्यक्ष प्रफिसर नागेंद्र जी राज्य सरकार के मंत्री येवं अन्य जन प्रतिनिदिगान सम्मानित विद्वत जन प्रतिभागी साथियों देवियोर सजनों आप सब परिवार के लोगन के हमार प्रणाम महामना के इस प्रांगन में आप सब विद्वानों और विशेशकर युआ विद्वानों के बीच आकर ज्यान की गंगा में दुपकी लगाने जैसा अनुगव हो रहा है जो काशी काला तीथ है जो काशी समय बेसे भी प्राकिन कही जाती है जिसकी पहचान को हमारी आधुनिक युवापीधी इतनी जिम्मेदारी से ससक्त कर रही है ये द्रश्य रदे में संतोष भी देता है गवरों की अनुभूती भी कराता है और ये विश्वास भी दलाता है कि अमरुत काल में आप सभी युवाप देश को नई उंचाई पर ले जाएंगे हमारे काशी में संस्कृत भी होगी और साइंस भी होगा तो आप पका मेरी मदद करेंगे ने बैठे रहेंगे ना किसी को खड़े नहीं होना है बैठे बैठे ही अपनी मुड़ी उची कर सकते हैं ताकि सबकी फोटू आएगी और फोटू मेरे पास ऐसे कैमेरा है जो मुश्कराता है उसी की फोटू निकलती है हारा हारा महादे